आज अपन पढ़ेंगे भेड़ बकरियों में होने वाले संक्रामक रोग और उनके टीकाकरण के बारे में कि भेड़ बकरी में ऐसे कौन कौन से संक्रामक रोग होते हैं और उनका टीकाकरण कब किया जाता है। तो भेड़ बकरी में होने वाला सबसे पहला संक्रामक रोग है आपके फड़किया, जिसको अपन ईटी या इंटेरोटॉक्सीमिया भी कहते हैं। जब पशु के फिड़किया या इंटेरोटॉक्सीमिया नामक संक्रामक रोग हो जाता है तो उस पशु में क्या लक्षण दिखाई देते हैं? सबसे पहला लक्षण है पशु की मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है और फड़कन शुरू हो जाती है। यानी फड़किया या एंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज है जिसमें पशु की मसल्स में खिंचाव आ जाता है और मसल्स में कंपन शुरू हो जाता है। दूसरा लक्षण है पशु सिर दीवार से मारता है या दीवार के टकराता है, क्योंकि पशु के सिर में दर्द होता है, वहाँ पे उसके अजीब सी हरकतें होती है, खुजली वगैरह चलती है दिमाग में, तो उसकी वजह से वो सिर है जो दीवार के मारता है। नेक्स्ट लक्षण है पशु लेटे लेटे पाँव चलाता है और उत्तेजित होकर कूदता है, हवा में कूदता है पशु और पशु लेटे हुए भी अपने पेट पर लात मारता है, पाँव चलाता है। ये सभी लक्षण है जो फिड़किया या इंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज़ है जिसमें देखने को मिलते हैं। और ये इंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज़ है जो मुख्य रूप से भेड़ बकरी में पाई जाती है। और इसके टीकाकरण की बात करें तो फिड़किया या इंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज़ की टीके है या वैक्सीन है वो एक साल में दो बार लगती है। एक लगती है आपके अप्रैल मई के महीने में और दूसरी डोज लगती है इसकी सितंबर अक्टूबर में। मान लो आपने अभी अप्रैल या मई में वैक्सीनेशन करवा लिया तो उसका दूसरा डोज या दूसरी डोज जो सितंबर अक्टूबर माह में लगवानी होगी। ये इंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज़ है जो एक प्रकार की संक्रामक डिजीज़ है और इस डिजीज़ में पशु की मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है, पशु लेटे हुए भी अपने पैरों पेट पर लात मारता है, हवा में कूदता है और अपने सिर को दीवार या हार्ड ऑब्जेक्ट से मारता है। ये सभी लक्षण इंटेरोटॉक्सीमिया नामक डिजीज में दिखाई देते हैं। नेक्स्ट संक्रामक बीमारी है भेड़ बकरी में होने वाली भेड़ माता या सीप पॉक्स। ये भी एक प्रकार का संक्रामक रोग है और इसमें क्या लक्षण दिखाई देते हैं? पशु के तेज बुखार हो जाता है, पशु के नाक और आंखों से पानी गिरता है, मुंह से लार गिरती है, और पशु के चेहरे, पूंछ के नीचे और जांघ पर छाले हो जाते हैं। सीप पॉक्स, जिसको अपन भेड़ माता भी कहते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा संक्रामक बीमारी है और इस संक्रामक बीमारी में पशु की मृत्यु होने की संभावना है जो बहुत ही ज़्यादा होती है। और पशु के चेहरे पर है, पूंछ के नीचे है, जांघों पर है, छाले हो जाते हैं, पशु के मुंह से लार गिरती है और पशु को तेज़ बुखार हो जाता है, आंखों से पानी गिरता है। और सीप पॉक्स नामक संक्रामक डिजीज का टीका है जो जनवरी माह में लगता है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन पीपीआर की, जिसकी फुल फॉर्म होती है आपके पेस्टी डैश पेटिटस इन रूमिनेंट। ये भी एक प्रकार का संक्रामक रोग है जो ज़्यादातर भेड़ बकरियों में ही पाया जाता है। और इस बीमारी के मुख्य लक्षण है आपके पशु के तेज बुखार, नाक से पानी गिरना, आँख से पानी गिरना, श्वास में बदबू आना या दुर्गंध आना और पशु के निमोनिया जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। यानी पशु को श्वास लेने में परेशानी होती है, आवाज़ के साथ श्वास लेता है, गहरी श्वास लेने की कोशिश करता है और पशु को तेज़ बुखार हो जाता है। ये सभी लक्षण पशु के पीपीआर नामक डिजीज में पाए जाते हैं या दिखाई देते हैं। और पीपीआर डिजीज की वैक्सीनेशन है जो अपन नवंबर माह से शुरू होकर फरवरी माह तक कभी भी लगा सकते हैं। पीपीआर की वैक्सीन है वो भी एक साल में एक बार लगती है, जिसको अपन नवंबर माह से लेकर फरवरी माह तक कभी भी लगा सकते हैं। वैक्सीनेशन हमेशा स्वस्थ पशु को ही किया जाता है, किसी भी बीमार पशु को किसी प्रकार का वैक्सीनेशन नहीं किया जाता है। बीमार पशु को किसी प्रकार का टीका नहीं लगाना चाहिए, स्वस्थ पशु को ही टीका लगाना चाहिए। टीके की निश्चित मात्रा और निश्चित मार्ग होता है, उस मार्ग से और उस मात्रा में ही टीका लगाना चाहिए। जिस टीके की खुराक एक एम एल है उस टीके को एक एम एल ही लगाना चाहिए, दो एम एल नहीं लगाना चाहिए। मान लो आप पीपीआर की वैक्सीनेशन है, इसकी डोज है आपके एक एम एल और आप अगर इसको दो एम एल लगाते हो तो पशु उस टीके को सहन नहीं कर पाएगा। टीके में क्या होते हैं, एंटीजन होते हैं और उन एंटीजन के विरुद्ध अपना शरीर एंटीबॉडी बनाता है। अब एक एम एल डोज रेट है उसकी, तो मान लो एक एम एल के विरुद्ध पशु शरीर एंटीबॉडी बना सकता है, लेकिन दो एम एल के विरुद्ध वो एंटीबॉडी नहीं बना पाएगा और उसमें वो जो बीमारी है वो नहीं होते हुए भी अपन खुद उस पशु को चाहकर उस रोग से ग्रसित कर देते हैं।
दूसरा है मार्ग का मतलब होता है रूट। अगर किसी टीके का रूट आईएम है, सबकट है तो उसको उसी मार्ग से देना चाहिए। जिस टीके का रूट आईएम है उसको आईएम ही देना चाहिए। जिस टीके का रूट सबकट है तो उसका सबकट ही उपयोग करना चाहिए। टीके का जो मार्ग या रूट है और जो खुराक है वही पशु को देनी चाहिए, ज़्यादा खुराक नहीं देनी चाहिए, अन्यथा पशु में रोग नहीं होते हुए भी अपन उस पशु को उस संक्रामक रोग से ग्रसित कर सकते हैं। तो सभी पशुओं को समय समय पर टीकाकरण कराना चाहिए और उन पशुओं को होने वाले संक्रामक रोगों से बचाया जा सकता है। ये आपके गाय, भैंस और भेड़ बकरी में पाए जाने वाले कुछ संक्रामक रोग थे, जिनके बारे में, उनके मुख्य लक्षणों के बारे में और उनके टीकाकरण के समय के बारे में मैंने आपको बताया है। धन्यवाद।